दोस्तो 22 मार्च को शुरू होने वाले चेन्ने और बैंगलोर की हाई बोल्टी मुकाबले से ठीक पहले RCB बालों की मुकाबले से पहले फटने लगी है और 22 मार्च को RCB बालों का फूल एचडी में रायता फेलने बाला है क्योंकि चेन्ने की टीम की दिल की धड़कन कहे जाने बाले मिस्टर पूल्ट एमेस दोन ने 22 मार्च की तैयारियां भी से सुरू कर दिया है जिससे चेपों की स्टेडियम में बैंगलोर बालों के खलाब चेन्ने का जल जला देखने को मिलेगा आखिर 22 मार्च को RCB बालों को खदेडने करी है क्या है चेन्ने की तैयारियां हम बताएंगे आपको इस पूरी वीडियो में लेकिन उससे पहले अगर आप भी कटर CS के बाले और चायते हैं कि चेन्ने की टीम IPL 24 भी अपने नांक रे तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चेनल को भी सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको आपकी फैपरे टीम चेन्ने की अपडेट सबसे पहले मिलती रहे दोस्तो 22 मास से IPL का महाकूम सुरू हुले बाला है जिसके उठगाटन मुकाबले में चेन्ने और बैंगलोर जैसी दो खतरनाक टीमें एक दूसरे सेवट ने वाली है जो कि IPL का सबसे ज़्यादा रोम अंचेक मुकाबला देखने को मिलेगा इस हाई बोल्टिज मुकाबले को कोन अपनी नाम करेगा ये तो बक्ती बताएगा फिलाल अगर देखा जाये तो चेन्ने के सामने RCV को बार बार बोईकी खानी पड़ी है और बेचारी RCV एक बार फिर चेन्ने से पिटने वाली है लेकिन ऐसा भी नहीं है कि RCV RCV के खलाब चेन्ने की ओपने जोड़ी भी पूरी तरह बदली हुई नजराने वाली है क्योंकि डीबाउन कौन भी अपने अंगूटे की इंजरी की बज़े से उपलब नहीं हो पाएंगे ऐसे में RCV वाले कापी खोस होंगे लेकिन चेन्ने नहीं ने RCV की अकड़ मिटान और भी ज्यादा खतरनाग अंदाज में दिखाई दे रही है लेकिन RCV की गेन बाजी भी सीजन में कापी खतरनाग है जिसमें दोस्तों लोग की फर्यूसर और जारी जोसेप के अलाबा मिया भाई मोहमद सिराज मौजू थे और चेन्ने बालों को RCV की गेन बाजों को दिखाई देगे और डेरिन मिचेल के सामिल होने से चेल नहीं कापी खतरनाग हो जाती है मतलब कि अगर RCV की पल्टन में केजी है फिलॉप सावित होते हैं तो RCV का रायता फैलने से कोई नहीं दोग सकता क्योंकि जूनियर मलिंग महिसा पाती राना RCV के टॉप ओडर को दोस्तो इस हाई बोटे नुकाबले से ठीक पहले आप RCV और CSK जैसी टीमों के लिए क्या कहना चाहेंगे नीचे कमेंड करके आप अपनी कीमती राय जिरू बनाएं और हाँ जाने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सस्क्राइब नहीं किया तो जूल कर ले ताकि आपको आपकी फेवर्ट टीम चेनले की अपडेट मिलती रहे हैं